Okay guys, तो ये आज के दिन का हमारा दूसरा वीडियो है। सबसे पहले मैं एक छोटी सी अनाउंसमेंट आपको करना चाहूँगा। उससे पहले सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर लेना, इस वीडियो को लाइक भी कर देना एंड अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कर देना। अनाउंसमेंट क्या है कि अब से जो है वीडियोस जो मैं कमेंट रिक्वेस्ट, जैसे ये वीडियो किस पे होने वाला है, कमेंट रिक्वेस्ट के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो अगर आ, आपको पता है कि हम कमेंट रिक्वेस्ट से बहुत दिनों से आपको पता होगा कमेंट रिक्वेस्ट के ऊपर बात कर रहे हैं, और अगर आपको ये चीज़ पता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अब जो है मैं इस चीज़ को चेंज करने वाला हूँ। क्योंकि अगर आपको पता है कि हम कमेंट रिक्वेस्ट के ऊपर बात करते हैं हर दिन दो बार, तो इसका मतलब आप वीडियोस को रेगुलरली देखते हो, तो इससे आपको काफ़ी फ़ायदा पहुँचा होगा। इस चीज़ को हम इसलिए चेंज कर रहे हैं क्योंकि अब होने क्या वाला है, सबसे पहले ये बात करते हैं। दिन के दो वीडियोज़ जो मैं बनाता हूँ, सात दिन के कितने हो गए, चौदह वीडियोज़ हो गए ना। फोर्टीन वीडियोज़ में से चार से छः वीडियोज़ जो है वो कमेंट रिक्वेस्ट के ऊपर आएगा, बाकी मैं किसी और टॉपिक पे बनाऊंगा। एंड क्यों ऐसा करने वाला है, क्योंकि जो कमेंट रिक्वेस्ट थे, जो मुझे टारगेट करना था, जो चीज़ मुझे यहाँ पे चैनल पे बताना था, सॉल्व करना था, जो प्रॉब्लम मुझे दिख रहा था चैनल पे, और वो चीज़ मैं सॉल्व कर पाया। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत लोगों को पता चल गया है कि मैं इन सब से क्या चाहता था, कि आपको फंडामेंटल एनालिसिस किस तरह से करना होता है, कंपनी को किस तरह से देखना होता है, कौन से कंपनीज आपके पैसे बना देगी, कौन से आपके पैसे खा जाएगी, ये आपको पहचानना कैसा है, ये मैंने आपको बता दिया और यही मेरा मोटिव था। बाकी ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्या होगा, कौन से कमेंट रिक्वेस्ट मैं पिक करूंगा, कैसे पिक करूंगा, क्या कुछ होने वाला है, ये आपको पता चलेगा आज के ही पहले वीडियो में, जिसका लिंक आपको आई बटन पे मिल रहा है। इसके स्टार्टिंग के दो तीन मिनट आप देखना, दो तीन मिनट भी नहीं यार, आप दो मिनट देखना, बस क्लियर हो जाएगा आपको। तो उस वीडियो को जा करके देखो ऐसा क्यों हो रहा है, आगे क्या होने वाला है, प्लान्स क्या है, ये आपको उसमें पता चलेगा। और वापस से यहाँ पे आते हैं एंड कमेंट रिक्वेस्ट के ऊपर बात कर रहे थे, ये हमारा कमेंट रिक्वेस्ट है। और एक रीज़न उसका ये भी है कमेंट रिक्वेस्ट को थोड़ा कम करने का, क्योंकि देखो यार कमेंट रिक्वेस्ट जो है ना सारे अगर मैं कवर करता हूँ, जैसे अब मैंने आपको बताया कि कमेंट रिक्वेस्ट मैं सारे अब नहीं कवर करने वाला हूँ, ठीक है। कुछ कुछ कमेंट रिक्वेस्ट जो अच्छे होंगे, कमेंट रिक्वेस्ट जो बताने लायक होंगे, जिससे कुछ नॉलेज मिल रहा होगा, मैं उसी को कवर करूंगा। और देखो मैं अगर सारे कमेंट रिक्वेस्ट कवर करने जाऊंगा, छः दिन पहले का कमेंट आया हुआ है और अभी मैं उसको कवर कर रहा हूँ छः दिन बाद, मतलब एक हफ्ते बीत गए, तो ड्यूरेशन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। Chemcon Speciality Chemical share लेना चाहिए, ठीक रहेगा फॉर लॉन्ग टर्म, इन्होंने पूछा हुआ है। तो देखो यार अब स्टार्ट करते हैं इसी के ऊपर बातचीत करना। Chemcon Speciality Chemicals, पहली बात इसका मार्केट कैप आप देख लो, एक हज़ार पंद्रह करोड़ का इसका मार्केट कैप है। एक छोटी कंपनी है, आप कह सकते हो एक माइक्रो कैप कंपनी ही है, लेकिन हज़ार करोड़ से ज़्यादा मार्केट कैप इसका हो चुका है। तो अब जो है मैं कह सकता हूँ कि ये जो है एक स्मॉल कैप कंपनी बन चुकी है, बट इसका जो रिस्क फैक्टर है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा है। दूसरी बात, मैं इस वीडियो में बिल्कुल भी कोई रिकमेंडेशन आपको नहीं दे रहा हूँ, किसी भी तरह का कोई भी रिकमेंडेशन इस वीडियो में नहीं है। प्योरली जो वीडियो है वो एजुकेशनल पर्पज से मैं बना रहा हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले इसके फंडामेंटल्स के ऊपर ही हम बात करने वाले हैं।
प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर चलता है। अगर आप यहाँ पे देखोगे सेल्स क्या हो रहा है, 32, 51, 53, 63, 97, बढ़ते बढ़ते यहाँ पे आप देखते रहो, ठीक है, आप खुद ही देखो यहाँ पे जो है 303 अभी पहुंच रहा है, ठीक है, और यहाँ पे 2019 में ही 303 ये पहुंच गया था। उसके बाद जो है 2020, 21, 22, इनफैक्ट अगर मैं एक इस तरह से एक बॉक्स बनाऊं जिसमें 2019 से लेकर के 2024 तो नहीं है, टीटीएम है, तो टीटीएम को मैं अगर कवर करूं तो यहाँ पे स्टॉक एक ही जगह पे फंसा हुआ है, 250, 300 और उसके थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे यही किया जा रहा है। अगर आप देखोगे तो स्टॉक इससे आगे का सेल्स नहीं आ रहा है, कंपनी इससे आगे का सेल्स नहीं कर पा रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर देखोगे तो 43, 49, 56, 63, 55, 36, मतलब यहाँ पे भी, यहाँ पे फिर भी ठीक है, यहाँ पे आप अगर देखोगे फिर भी यहाँ पे ठीक है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे भी फंसा हुआ लग रहा है। देखो 2022 के बाद 23 में 55, टीटीएम में 36, अब ऑब्वियसली टीटीएम का नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन अगर आप देखोगे तो स्टॉक में जो तेज़ी थी वो थोड़ी सी सिमटती हुई दिख रही है, थोड़ा जो मोमेंटम है वो कम होता हुआ दिख रहा है, और ईपीएस ग्रोथ में भी आपको वो सेम चीज़ ही देखने मिलेगा। देखो 15 के आसपास ही जो है थोड़ा सा ये घूम रहा है, ठीक है, 13, 15, 17 इसी तरह से बस। और परसेंटेज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अ, अगर मैं सेल्स ग्रोथ की बात करता हूँ सबसे पहले 10 साल का 19% सही है, ठीक है, पाँच साल का 14% नॉट गुड, तीन साल एंड टीटीएम का जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है 3 साल 5% वेरी बैड, टीटीएम का 1%, आप खुद समझदार हो। इनफैक्ट 5 साल का भी अच्छा नहीं है, 14% इज नॉट गुड, 19% भी अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी 19% एक बार को 10 साल का चल जाएगा, बट 5 साल 3 साल टीटीएम तीनों ही डेटा मुझे अच्छा लगा नहीं। सेल्स ग्रोथ मतलब खत्म सा लग रहा है, अब लग रहा है सेल्स ग्रोथ नहीं है इसमें, अब स्टॉक वहीं फंस गया है, सेल्स ग्रोथ वहीं जो है, सेल्स जो है वहीं फंसा हुआ है एक ही जगह पे। प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करें 10 साल का 42% बहुत अच्छा, पाँच साल का 16% नॉट गुड, 3 साल का 4% नॉट गुड, आपको पता है 4% कैसा है। टीटीएम का माइनस फिफ्टी टू परसेंट, प्रॉफिट ग्रोथ गायब हो चुका है। और यहाँ पे अगर आप आरओई देखोगे तो आपको पता चल जाएगा इसका रीज़न क्या है। मैं आपको हमेशा कहता हूँ जहाँ पे आपको प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ पहले सही था अब सही नहीं है, अगर आपको ऐसा दिख जाए आंख बंद करके बोल दो आरओई की गलती है। अब देखो 10 साल का 22% है फिर भी सही है, 5 साल का 21% है ठीक है, 3 साल का 16% है, लास्ट ईयर का 12% है, मतलब धीरे धीरे जो अगर आप देखोगे ये घट रहा है, ठीक है। लास्ट ईयर का 12% है, 3 साल का एवरेज पकड़ोगे तो 16% के आसपास आ रहा है, मतलब पहले ज़्यादा था अब कम हो रहा है। तो अगर आरओई कम होता है तो कहाँ इफेक्ट करता है, मैं सीधा बोलता हूँ आरओई गया मतलब ईपीएस ग्रोथ पे इफेक्ट करेगा, ईपीएस ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ और profit growth indirectly sales growth. तो ऐसे जो है इस तरह से ये पहुंचता है एंड पूरे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को या फिर पूरे फंडामेंटल के जो आप कह सकते हो जो मेन चीज़ है, ठीक है, जो बेस है उसी को ये खराब कर देता है। एंड इसका एक रीज़न क्या है, थोड़ा सा जो है आप कह सकते हो मार्जिन में जो है यहाँ पे पहले 33 फिर 32, 30, 23 फिर 15 की तरफ जा रहा है, तो थोड़ा सा मार्जिन श्रिंक होता हुआ दिख रहा है। पहले जो मार्जिन 10% था और मार्जिन बीच में इंक्रीज हुआ था, 29% तक मार्जिन गया था, 22, 27, 29, 33 ऐसा मार्जिन गया था, लेकिन अब जो है वो थोड़ा सा श्रिंक होता हुआ दिख रहा है। एंड आरओई जो है मेनली देखो सब मैंने कहा ना कुछ हुआ है यहाँ पे तो सिर्फ और सिर्फ उसका जिम्मेदार कौन, आरओई। आरओई कम हुआ, इसी वजह से ये सब चीज़ें आपको दिख रही है। अब ठीक कैसे होगा, वही सिंपल बात, आरओई बढ़ जाएगा, ऑब्वियसली सब चीज़ें आराम से ठीक हो जाएंगी। और बैलेंस शीट के ऊपर चलते हैं, रिजर्व्स आप देख सकते हो लगातार इंक्रीज हो रहा है, अच्छी बात है। बोरिंग्स कंपनी के पास बहुत ही कम है, 64 करोड़ का बोरिंग्स है और 421 करोड़ के रिजर्व्स हैं। बोरोइंग्स में भी 1 करोड़ का लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, 63 करोड़ का शॉर्ट टर्म बोरोइंग है, बिल्कुल बैलेंस्ड, कोई दिक्कत नहीं है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग कम होना चाहिए, यहाँ पे तो जीरो के बराबर है। शॉर्ट टर्म बोरिंग कोई प्रॉब्लम नहीं करता है और 63 करोड़ वैसे भी कम है, तो बोरिंग्स में कोई दिक्कत नहीं है। CWIP company थोड़ा बहुत करती है और बाकी आप देख सकते हो। इन्वेस्टर्स के ऊपर चलते हैं तो देखो 74% जो है प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है, 74.5% मतलब लगभग आप कह सकते हो <clears throat> सॉरी 75% के आसपास ही आप कह लो प्रमोटर के पास होल्डिंग है, बहुत अच्छी बात। पब्लिक के पास जो है 25% होल्डिंग है, और ऑब्वियसली यार अगर यहाँ पे प्रमोटर के पास 75 है तो पब्लिक के पास 25 ही होगा, तो एकदम बैलेंस्ड है, कुछ कहने का ही नहीं है इसमें, देख करके ही लग रहा है बहुत अच्छा होल्डिंग है। और यहाँ पे कोई एच एन आईज भी नहीं है, तो पूरा 25% होल्डिंग रिटेल इन्वेस्टर के पास है और पूरा सही है, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। Share holding pattern first class, एक नंबर। बैलेंस शीट बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, लेकिन जो बेस है वही ख़राब है, तो बिल्डिंग रह सकती है क्या? नहीं रह सकती है, तो वही चीज़ मैं बोलूँगा। टेक्निकल्स के ऊपर चलते हैं, स्टॉक प्राइस भी गिरा हुआ है, क्यों गिरा हुआ है? वही रीज़न है, एक ही जगह पे फंसा हुआ, गिरा हुआ, एक ही रीज़न। मैं आपको हमेशा कहता हूँ जहाँ ग्रोथ जाएगा, जहाँ ग्रोथ गया स्टॉक प्राइस गिरेगा, और उसके बाद गिरने के बाद एक जगह पे आकर के वो रुक जाएगा। क्यों? अगर पीछे के बैक एंड पे अगर बैलेंस शीट अच्छा है, कैश है, रिजर्व्स हैं, तो स्टॉक प्राइस ज़्यादा नहीं गिरेगा, थोड़ा गिर करके रुक जाएगा। जैसे यहाँ पे देखो स्टॉक प्राइस जो है यहाँ पे रुकने लगा है, ठीक है, बीच में थोड़ा ऊपर भागा था, फिर यहीं पे आकर के रुका, ब्रेकआउट भी आया था बट स्टॉक नीचे नहीं गया, ऊपर चला गया। अगर आप देखोगे यहाँ पे मैं थोड़ा जूम करके दिखाऊँ तो एक तो यहाँ पे नीचे जाने की कोशिश हुई बट वो नीचे गया गया नहीं, वापस से यहाँ पे ही जहाँ पे ये कंसोलिडेट कर रहा था वहीं पे आया, वापस से काफ़ी कंसोलिडेट किया, उसके बाद ब्रेक डाउन हुआ, सॉरी गैप डाउन हुआ, गैप डाउन ओपन हुआ, फिर उसके बाद जो है एकदम रिकवरी I and इसके ऊपर एकदम पहुंच गया, मोमेंटम था इसके लिए और ऊपर चला गया, लेकिन फिर से वापस यहीं पे आकर के रुक रहा है। मतलब स्टॉक जो है इसको एक बहुत ही मेजर सपोर्ट है, मेजर मेजर सपोर्ट, ठीक है, ये है, और इसको ब्रेक करना बहुत मुश्किल है। तो सवाल है क्या ये ब्रेक नहीं होगा? हो सकता है, बिल्कुल ब्रेक हो सकता है। अगर नंबर्स और ख़राब होते हैं और बदतर होते हैं तो ये वापस से ब्रेक हो जाएगा। तो आ, दूसरी बात, एक और बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा, यहाँ पे कोई स्टॉक अगर एक लाइन में गिर रहा होता है, ठीक है, जैसे ये स्टॉक देखो लगातार गिर रहा है, ठीक है, लगातार गिर रहा है, मैं आपको हमेशा कहता हूँ जो स्टॉक इस तरह से लगातार गिर रहा हो उसमें आपको वेट कर जाना है। अगर आपको बहुत अच्छा भी लग रहा है, ठीक है, तो आप एंटर कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे अगर जैसे मान लो फंडामेंटल को एक बार के लिए हटाते हैं, ठीक है, आपको पता नहीं है fundamental, technical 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 की बस मैं आपको बात बता रहा हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पे ये लगातार ऐसे गिर रहा है और मुझे फंडामेंटल का कोई आइडिया नहीं है, तो यहाँ पे मैं फिर भी थोड़ा सा रुकूंगा। मैं तो, मैं अगर होता तो यहाँ पे बाई नहीं करता। क्यों? क्योंकि कभी भी अगर स्टॉक एक तरफा गिर रहा होता है तो यहाँ पे कंफर्मेशंस लेने होते हैं कि क्या यहीं से रिवर्सल आएगा या फिर ये स्टॉक और भी गिरने वाला है। तो यहाँ पे तो अभी कोई कंफर्मेशन मिला नहीं है रिवर्सल का कुछ खास, बस एक ही है कि यहाँ से ये सपोर्ट ले रहा है, एक बहुत मेजर सपोर्ट है बस, उसके आगे और कुछ नहीं है। और एक नेगेटिव पॉइंट ये भी है कि बार बार ये ऊपर जाने की कोशिश तो कर रहा है बट ये जा नहीं पा रहा है, ये भी एक पॉइंट है। तो जो भी है अब एंड करते हैं वीडियो को। और वैसे भी मैंने एक मिनट के लिए फंडामेंटल को भूला था, तब मैं ऐसी बात बता रहा हूँ। फंडामेंटल को देख करके अगर मैं बोलता हूँ तो यार फंडामेंटल में मुझे तो ग्रोथ नज़र आता नहीं है, ठीक है, थोड़ा प्रॉब्लम ही नज़र आता है। और रिकमेंडेशन में कुछ भी नहीं दे रहा हूँ, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। एंड यार कुछ कंटेंट में चेंज आने वाला है, तो इसी वजह से आप जो है आई बटन पे जो मैंने आपको लिंक दिया था वीडियो का एकदम वीडियो के स्टार्टिंग में, वो जा करके ज़रूर देखना। मिलते हैं यार कल, और कल से जो है ये जो चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, जो मैंने आपको बताया वीडियो के स्टार्टिंग में, वो कल से ही लागू हो जाएगा। सो देखते हैं कल क्या होता है। सपोर्ट देना यार, और thank you, bye bye and thanks for watching.